Hello friends, welcome to Oihita's terrace garden. Friends, आज का video है hibiscus plants care के बारे में। फ्रेंड्स, अभी February का लास्ट वीक चल रहा है और ये February टू मार्च ये दोनों मंथ जो है इसमें ये टाइम बहुत अच्छा टाइम है कि हम इस टाइम अपने hibiscus प्लांट्स को बहुत अच्छे से केयर करें ताकि हमें पूरे समर में hibiscus प्लांट्स में बहुत सारे फूल मिले। तो इस बारे में ही आज हम बात करेंगे। तो video को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर मेरे video अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक, शेयर और कमेंट्स करना और मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स, मैं अभी स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगी कि कैसे हम hibiscus प्लांट्स का केयर करें कि हमें इससे बहुत सारा फूल पूरे समर में मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या करना है, हमें hibiscus प्लांट्स का प्रूनिंग करना है। hibiscus प्लांट्स में जितने सारे पुराना जो खरा मतलब जो ख़राब है जो ब्रांचेस उसको हटा देना है, उसको कटाई छटाई करना है। और अगर मान लीजिए बहुत लंबा हो गया है कोई ब्रांच, एकदम उसका शेप ख़राब हो गया है, तो इस तरह का जितने सारे ब्रांचेस है उस सारे ब्रांचेस को हमें हटाना है। सूखे पत्ते और पुराना जो ब्रांचेस है उसको हमें हटा देना है, हमें इसका प्रूनिंग करना है। तो प्रूनिंग करने से क्या होगा फ्रेंड्स, प्रूनिंग करने से नए नए ब्रांचेस इसमें से निकलेगा और उसमें जितने सारे जितने नए नए ब्रांचेस जितने ज़्यादा होगा तो उतना हमें फूल भी ज़्यादा उससे मिलेगा। तो देखिए, मैं इतना जो इसे लंबा हो गया था ये जो ब्रांच, इसको मैंने कट कर दिया और बाकी भी जितने थोड़ा इसको एक अच्छा सा शेप देना है, क्योंकि कंटेनर में हम लोग प्लांट्स लगाते हैं टेरेस गार्डन में तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है, बहुत तो अच्छा नहीं लगता, तो हमें जगह भी के भी बारे में सोचना पड़ता है। तो इसलिए एक सुंदर एक शेप भी देना चाहिए। तो इसलिए मैं इसे देखिए छोटा-छोटा इसको प्रूनिंग कर रही हूँ, ब्रांचेस को काट रही हूँ। तो ऐसे आप भी कीजिए कि अच्छे से इसको प्रूनिंग कर दीजिए। तो प्रूनिंग करने से बहुत सारे ब्रांचेस इसमें से नया नया ब्रांचेस आएगा और बहुत सारा फूल इसमें खिलेगा। और नेक्स्ट जो करना है हमें, नेक्स्ट करना है इसको, इसका जो मिट्टी है, मिट्टी में बहुत सारे जो घास और जो जंगली जो पौधे हैं वो निकाल आते हैं। एक्चुअली विंटर में क्या होता है, विंटर में hibiscus का डॉर्मेंसी पीरियड चलता है, ये रेस्ट पीरियड है hibiscus प्लांट्स का। तो इस टाइम क्या होता है, हम इनको ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, तो क्या होता है मिट्टी में बहुत सारा जो घास और जंगली जो छोटे-छोटे पौधे इसमें बहुत निकल आते हैं, उगते हैं। तो हम इसको अभी क्या करना है, इस टाइम अच्छे से वो सारे जो घास है वो सब हमें साफ़ कर देना है, क्लीन कर देना है, उसको उखाड़ के फेंकना है। और अगर ये सब रहेगा तो उसमें जो हम अभी जो फर्टिलाइज़र डालेंगे तो वो सब न्यूट्रिएंट्स जो पौधों के लिए जो ज़रूरी है तो वो सब ये सब प्लांट्स उसको खींच लेगा, तो प्लांट्स हमारा उतना हेल्थ नहीं, हेल्दी नहीं होगा। तो इसके लिए हमें क्या करना है, वो सारे प्लांट जो जितने घास है उसको निकाल के फेंकना है। और उसके बाद क्या करना है, धीरे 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 हमें हल्का हल्का गुड़ाई करना है। गुड़ाई करना भी बहुत ज़रूरी है प्लांट्स को। इस टाइम जो प्लांट्स के जो जो कंटेनर में जो मिट्टी है उसको अच्छे से गुड़ाई करना है। और गुड़ाई करने के से क्या होता है, गुड़ाई करने से जो मिट्टी के अंदर हवा अच्छे से चलेगा और रूट तक हवा जाएगा। और क्या होगा, सारे जो प्लांट्स में हम लोग जो न्यूट्रिएंट्स फर्टिलाइज़र जो हम जो डालेंगे तो वो अच्छे से रूट्स तक पहुंच जाएगा और प्लांट्स हमें एक हेल्दी प्लांट्स मिलेगा। तो इसलिए हमें गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है। गुड़ाई करने के बाद हम इसमें डालेंगे फर्टिलाइज़र। तो फर्टिलाइज़र के हिसाब से आप डाल सकते हैं, कोई काउडंग मैन्योर भी डाल सकते हैं, या तो आप वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं, नहीं तो किचन कंपोस्ट आप बनाते हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं। तो इस टाइम पौधों को बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है, क्योंकि डॉर्मेंसी पीरियड के बारे में बाद प्लांट्स को अच्छा खाना देना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके ये बाद में ये बहुत सारा फूल इसमें आएगा। और अभी हम जैसे इसको प्रूनिंग कर कर दे रहे हैं ना, तो इसके बाद इसको ग्रोथ के लिए चाहिए खाना चाहिए, तो बहुत सारे ब्रांचेस और पत्ता जब निकलेगा तो इसके लिए उसको बहुत सारा खाना देना पड़ेगा। तो अभी मैं जो दे रही हूँ ये है गोबर की खाद। ये पुराना गोबर की खाद मैं इसको इसमें डाल रही हूँ गुड़ाई करने के बाद। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पूरे विंटर में ये जब डॉर्मेंसी पीरियड में रहते हैं तो इस टाइम इसको कोई भी मैं फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए मैं भी इसमें कोई फर्टिलाइज़र नहीं डाला था। और अभी इसको अच्छे से गुड़ाई करके इसको प्लांट्स को फर्टिलाइज़र डाल दिया। और इसके बाद आप बाद में एक महीना तक तो आप कुछ मत डालिए इसमें, फिर बाद में इसको लिक्विड फर्टिलाइज़र डालिए। थोड़ा जब अच्छे से घना हो जाएगा, ब्रांचेस बहुत सारे निकल जाएगा, तो उसके बाद फूल ज़्यादा पाने के लिए आप इसमें पोटेशियम रिच कोई इसमें खाद डाल सकते हैं, उस उस टाइम फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं।
जैसे कि आप केले के छिलके से जो लिक्विड खाद बनता है वो भी बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा होता है बहुत सारे फूल पाने के लिए। तो अभी आप गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट या किचन कंपोस्ट डालिए, लेकिन बाद में आप जो पोटेशियम रिच कोई खाद डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स ऐसे अगर आप केयर करेंगे स्टेप बाय स्टेप जैसे मैंने अभी किया, ऐसे भी आप, बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, बहुत ही सिंपल केयर है। तो ये आप करेंगे तो आपको आगे जाके बहुत सारा प्लांट्स में, आपको प्लांट्स में बहुत सारा फूल मिलेगा। देखिए मैं ऐसे करके सारे प्लांट्स को गुड़ाई करके इसमें डाल दिया मैन्योर किचन जो गोबर की खाद डाल दिया। एक एक करके सारे पौधे को मैंने ऐसे केयर किया और उसके बाद इसमें हमें डालना है पानी। पूरा भर के इसमें पानी डाल दीजिए ताकि मैंने, हम लोग अभी जो ये जो कंपोस्ट दे रहे हैं तो ये एकदम रूट तक ये जो खाना जो है इसको पहुँच जाए। और उसके बाद hibiscus प्लांट से बहुत सारे फूल लेने के लिए इसको फुल सनलाइट में रख, रखना ज़रूरी है। एकदम जहाँ पे अच्छे से मिनिमम सिक्स आवर्स जहाँ पे सनलाइट आता है उस उस जगह में इसको रखना है। तो इससे आपको बहुत सारा फूल मिल सकता है। तो देखिए, और जब गुड़ाई करेंगे फ्रेंड्स, ये भी ध्यान रखना कि ज़्यादा रूट्स को कोई इसमें नुकसान ना हो, इस तरह से हल्का हल्का ऊपर ऊपर से आपको गुड़ाई करना है। और ऐसे गुड़ाई करके थोड़ा सा जगह बनाइए और उस, वहाँ पे आपको जो गोबर की खाद डाल के या कोई भी खाद जो आप डाल रहे हैं उसको डाल के इसको मिट्टी में अच्छे से मिक्स कर दीजिए, फिर उसके बाद पानी डाल दीजिए। तो फ्रेंड्स, आप भी, आप अगर नहीं किया hibiscus प्लांट्स का केयर नहीं किया तो इस ऐसे सिंपल प्रोसेस में आप कर सकते हैं। और अगर आपके पास फ्रेंड्स hibiscus का प्लांट्स नहीं है तो भी इस टाइम आप कटिंग से भी इसको ग्रो करेंगे तो भी बहुत अच्छे से वो ग्रो हो जाएगा, क्योंकि ये कटिंग लगाने के लिए भी बहुत अच्छा टाइम है इस टाइम। और अगर आपके पास कटिंग लगाने की सुविधा नहीं है तो आप नर्सरी से भी लेके आ सकते हैं। और अगर आपके पास है प्लांट्स पहले से ही तो आप इस तरह से उसको केयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था आज का video. अगर ये video आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना मेरे video को। तो मिलते हैं अगले video में। Thanks for watching.